बाज़ार के आप लोगों को आईब्रो पोमेड्स आईब्रो पोमेड्स लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अस्सलाम वालेकुम जी, welcome back to my YouTube channel and welcome back to another video. तो आपकी खिदमत में हाजिर हूँ जी मैं Aaqsa Noman जी, मेरा नाम यही है। तो जी आज की वीडियो में हम बनाने जा रहे हैं आईब्रो पोमेड और होममेड बनाएंगे, घर की चीज़ों DIY मतलब करने वाले हैं और घर की चीज़ों से बनाएंगे। आपके घर में आसानी से ये चीज़ें अवेलेबल होंगी। तो आप लोग ये देख सकते होंगे इस टाइम मेरे चेहरे पर कुछ अप्लाई नहीं किया हुआ, एक लिप टिंट लगाया और ये मैंने अपनी आईब्रोज बनाई हुई है। और आईब्रोज जो मैंने बनाई हैं वो हम मैंने जो पोमेड आपको मैं इस वीडियो में बनाना सिखाऊंगी उससे बनी है। तो आप चेक कर सकते होगे इसके रिजल्ट्स और इसकी लुक। तो बाजार के आप लोगों को आईब्रो पोमेड्स आईब्रो पोमेड्स लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि बहुत ज़्यादा महंगे होते हैं, एक्सपेंसिव होते हैं। नॉर्मल से नॉर्मल भी eyebrow pomade I guess it's around fifteen hundred to two thousand rupees या मे बी इससे ज़्यादा हो गया हो, तो इसलिए घर में बनाते हैं। और ये वाला पोमेड उन लोगों के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होते हैं, एक तो जिनके बाल हल्के हैं, दूसरा जिनके अब वो अपनी आईब्रो सेट करते हैं और उनके बाल यहाँ से गिरते रहते हैं, मतलब वो जितनी मर्जी कॉमिंग आईब्रो में कर ले लेकिन उनके बाल गिर जाते हैं। तो ये इन दो लोगों को जी बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होने वाली है ये वीडियो। तो चले पहले वीडियो को करते हैं स्टार्ट और पहले मैं आपको बनाना सिखाऊंगी आईब्रो पोमेड कैसे बनाते हैं, उसके बाद हम चलेंगे इसकी एप्लीकेशन की तरफ और रिजल्ट्स आप लोगों के सामने हैं। तो ये रिजल्ट देखने हैं आप लोगों ने एंड पे कि हमने इसको किस तरह से अप्लाई करना है। चाहे मैं इसकी एप्लीकेशन का भी तरीका बताऊंगी कि हमने इसको किस तरह से अप्लाई करना है, क्योंकि डायरेक्ट हमने इसको लगाना नहीं है अपनी आईब्रो के ऊपर, ठीक है। तो चलें करते हैं वीडियो को स्टार्ट। बनाते हैं जी अपना आईब्रो पोमेड। तो सबसे पहले हमें ऐसे एक कोई भी कंटेनर चाहिए जिसके अंदर हमने करनी है मिक्सिंग। उसके बाद आप कोई भी आई शेडो पैलेट अपनी ले सकते हो जो आपको मतलब जिसमें से आपने शेड निकालना है। तो सबसे पहले हम लेंगे जी अपना ये ब्राउन कलर का शेड और इसको जो है वो थोड़ा सा इसके अंदर स्क्रैच करके डाल देंगे। तो हमने इस तरह इसके अंदर कंटेनर में शेड डाल दिया। अब हम डालेंगे इसके अंदर अपनी वैसलीन, और आपके घर में जो भी पड़ी हो वैसलीन वो आपने थोड़ी सी इसके अंदर निकालनी है लिटिल बिट, और इसके अंदर ऐड ऑन कर देनी है लाइक this. हम इसमें डालेंगे अपनी कोई भी फाउंडेशन जो आपके मतलब फेस के अकॉर्डिंग होती है। फाउंडेशन जो है इसमें हम डालेंगे सिर्फ एक ड्रॉप, आ जाए अगर अल्लाह करे, ये ये देखें इतनी सी बस फाउंडेशन ऐड करनी है, ठीक है। और अब हम करेंगे इन सब चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स और उसके बाद मैं आपको दिखाती हूँ इसका रिज़ल्ट। आपने अच्छी तरह से इसकी मिक्सिंग करनी है क्योंकि इसकी मिक्सिंग जो है वो इम्पॉर्टेंट है एज यूजुअल।
अच्छा जी, इसकी मिक्सिंग अच्छी तरह हो चुकी है, लेकिन आप देख रहे होंगे कि मिक्सिंग के बाद आपने चेक कर लेना है कि कितनी ज़्यादा थिकनेस है इसमें। तो ये जो है मुझे बहुत ज़्यादा थिक लग रही है, तो इसकी वजह से मैं इसमें एक ड्रॉप जो है वो ऑयल का ऐड करने जा रही हूँ। कोई सा भी आप ऑयल ले लें, कोकोनट ले लें या कुछ भी ले लें, तो मैं इसके अंदर डाल रही हूँ जी ऑलिव ऑयल। तो इसके अंदर मैं डालूँगी सिर्फ एक दो ड्रॉप्स, बस that's it, ठीक है। और उसके बाद अब हम कर लेंगे इसको अच्छी तरह से मिक्स अगेन। हमारी आईब्रो पोमेड अच्छी तरह से मिक्स हो चुकी है। इसका टेक्सचर कुछ इस तरह से होगा, ये आप देख सकते हैं। इतना इसका टेक्सचर होना चाहिए, ना बहुत ज़्यादा रनी होना चाहिए और ना ही बहुत ज़्यादा जिसको कहते हैं ना ड्राई फॉर्म हार्ड फॉर्म में होना चाहिए। तो ये हमारी आईब्रो पोमेड हो चुकी है रेडी और अब हम चलते हैं इसकी एप्लीकेशन की तरफ। चलिए जी करते हैं इसकी एप्लीकेशन स्टार्ट। और आप लोगों ने देख लिया होगा कि किस तरह, अच्छा इसकी जो अप्लाई करने का तरीका है, मैं सबसे पहले एक चीज़ आपको बता दूं कि आपने ब्रश के ऊपर लेके डायरेक्ट अप्लाई नहीं करना, ठीक है, क्योंकि ये पोमेड है, ये बहुत ज़्यादा ये डार्क होता है, तो इसकी अगर हम एकदम ही एप्लीकेशन करेंगे तो ये बहुत ज़्यादा फेक लुक देगा और बहुत गंदा लगेगा। तो आपने क्या करना है, आपने इस तरह ब्रश पे लेना है और उसको अपने हैंड पे ना यूं ठहर दो, ऐसे करके इसके ऊपर प्रोडक्ट ऐसे निकाल देना है, ऐसे, ठीक है। और उसके बाद इसको हल्का सा ब्लेंड आउट करके फिर हमने यहाँ से प्रोडक्ट को उठाना है ऐसे, ठीक है। तो इससे क्या होगा, इससे आप नेचुरल रखना चाहो या थोड़ी डार्क करना चाहो, जैसे भी करना चाहो आप लोग कर सकते हो। तो आपने हमेशा सबसे पहले जब भी पोमेड लोगे आपने हमेशा इसको हाथ पे निकालना है, ठीक है। उसके बाद ट्रे है उस पर निकाल लें, जैसे जो भी आप लोगों की चॉइस है, ठीक है। अब हम इसको लगाना स्टार्ट करेंगे और मैं अपने मिरर का सहारा लेते हुए यहाँ पे इसको करेंगे अप्लाई। और हमेशा आईब्रो को हमने अपनी आर्च से अप्लाई करना होता है, ठीक है। एकदम फ्रंट पे हम नहीं लेके जाते क्योंकि फ्रंट पे एकदम लगाने से बहुत ज़्यादा आईब्रो गंदी लगती है और बहुत ज़्यादा डार्क हो जाती है। अब ये देखो, अब हम इसको ये देख और स्ट्रोक्स की मदद लेके फिर हमने इसको बनाना है। अब ये देख रहे हो एकदम वाज़ेह फ़र्क आया है, ठीक है। हम इसको क्या करेंगे, साथ ही हम इसको ब्लेंड आउट करते जाएंगे अपने ब्रश की हेल्प से। ये देखो, चेक करो, बाजार जाके you know लेने की ना ज़रूरत नहीं है। अब इसमें जितना प्रोडक्ट है इसी के साथ मैं हमारा फ्रंट कवर करूंगी, क्योंकि मैं फ्रंट पे बहुत ज़्यादा नहीं लगाऊंगी, मुझे थोड़ा नेचुरल लुक रखना है, ठीक है। तो इस तरह से हमारी आईब्रो हो जाएगी डन। ये देखो, देख रहे हो आगे से फ्रंट नेचुरल है, बहुत ज़्यादा मैंने डार्क नहीं किया, क्योंकि अगर मैं बहुत ज़्यादा डार्क करूँगी तो एक बहुत अजीब सी लुक देगा, क्योंकि अभी मेरे फेस पे कुछ नहीं है तो अभी आपको मेरी आईब्रो बहुत अजीब लगेगी, क्योंकि फेस पे मैंने कोई और मेकअप की चीज़ अप्लाई नहीं की हुई, तो इसलिए मैं थोड़ा नेचुरल रख रही हूँ। आपकी मर्ज़ी है, जब आपने मेकअप करना हो, प्रॉपर फुल मेकअप करना हो, तो आप उसको जितना मर्जी थोड़ा डार्क लाइट जो भी करना चाहो कर सकते हो। ये देखो, ये देखो, एक आईब्रो ऑलमोस्ट मेरी डन हो गई है। अब मैं करती हूँ दूसरी तरफ, सेम उसी तरह ही अगेन बता रही हूँ, पहले प्रोडक्ट लेंगे, उसके बाद इसको हाथ पे यूं निकालेंगे और फिर यहाँ से उठाएंगे, ठीक है। और इसी तरह हम दूसरी साइड पे अपनी आईब्रो को बना लेंगे। तो मेरी आईब्रोज डन हो चुकी हैं, क्योंकि मेरी आईब्रो की थ्रेडिंग नहीं हुई हुई, तो इसको मुझे नीट करना है। तो बाल चूँकि बहुत ज़्यादा आए हुए हैं, इस वजह से मैं जो है ना कंसीलर अप्लाई करके तो अपनी आईब्रो को करने लगी हूँ इन्हांस, ताकि आप लोगों को एक प्रॉपर लुक नज़र आ सके कि मैंने जो पोमेड बनाया उसके नेचुरल लुक मतलब क्या आएगा, ठीक है। तो हम पहले स्टार्ट करेंगे अपनी आईब्रो को इन्हांस करना, फिर उसके बाद हम इसकी आपको मैं फाइनल रिजल्ट दिखाऊंगी। तो जी check this my final look. ये देखो कि आईब्रो पोमेड जब घर में हम बना के इसको इस तरह से आ, लगाएंगे तो ये कितना आ, मतलब बहुत मज़े की एक चीज़ आने वाली है। आपको बाज़ार के पोमेड्स पे खर्चने की पैसे ज़रूरत नहीं है, अपने घर में बनाओ, आपके घर में ये चीज़ें अवेलेबल होंगी, वैसलीन, फाउंडेशंस, you know, और कोई भी ऑयल और कोई भी आपके पैलेट में से आई शेडो ब्राउन कलर का जो आईब्रो के लिए होता है, तो आपके घर में ये चीज़ें बड़े आराम से अवेलेबल है और आप आराम से इसको बना सकते हैं। अच्छा, इसका एक फ़ायदा उन लोगों के लिए बहुत ज़्यादा होने वाला है जो अपनी आईब्रो सेट कर रहे होते हैं और उनकी आईब्रो गिर रही होती है, मतलब वो अपने बालों को जितना मर्जी सेट करने की कोशिश करें वो बाल गिर जाता है। तो ये उन लोगों के लिए ज़रूर फ़ायदेमंद है, क्योंकि इसमें आप ये होगा कि जितना आप इसको जहाँ पे भी आप ये बाल जो है वो सेट करोगे और ये आराम से सेट हो जाएगा। तो आप लोगों ने अच्छा ये बनाना है और बनाने के बाद इसको अप्लाई करके देख के इसके रिजल्ट्स देख के आप लोगों ने मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना है कि आप लोगों को ये कैसा लगा। तो मुझे दीजिए इजाज़त, मिलती हूँ मैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।